तो रॉ इमेज फॉर्मेट और जेपीजी इमेज फॉर्मेट, ये कॉमन टर्म्स आपने सुनी होंगी कैमरा वर्ल्ड के अंदर, वेदर आप अपने फ़ोन से भी फोटोज़ लेते हो या आपके पास में कोई डेडिकेटेड कैमरा है। लेकिन इसमें एक्चुअल डिफरेंस क्या होता है, बहुत कंफ्यूजिंग हो सकता है Beginners के लिए स्पेशली कि रॉ अलग क्या है, जेपीजी अलग क्या है। तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाता हूँ जिसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा रॉ इमेज फॉर्मेट या raw or jpg इमेज फॉर्मेट के बीच में डिफरेंस क्या है। तो बेसिक कॉन्सेप्ट पहले मैं समझाता हूँ कि रॉ का मतलब क्या होता है, उसके बाद हम डिफरेंसेस में जाएंगे कि क्या एडवांटेज है, क्या डिफरेंसेस है, क्या डिसएडवांटेज है। तो रॉ का मतलब अगर आप इंग्लिश वर्ड को पूरा एक्चुअली रफली ट्रांसलेट करो हिंदी में तो क्या मतलब होता है, कच्चा। तो एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर आप कुछ खाना बना रहे हो और आपके पास में रॉ वेजिटेबल्स हैं तो आप खाना अपने हिसाब से बना सकते हो, पूरा टेस्ट को हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, सारे मसाले एडजस्ट कर सकते हो और टेक्निकली आप जिस टाइप का खाना बनाना चाहो आप वैसा खाना बना सकते हो, जैसा टेस्ट डालना चाहो। लेकिन अगर आपने खाना पहले ही बना लिया है, कोई सब्जी बन ही गई है, कंप्लीट हो गई है, तो उसके अंदर एडजस्ट करके आप एक लिमिटेड एरिया तक ही एडजस्ट कर सकते हो कि अच्छा कुछ मसाला ज़्यादा हो गया तो कम कर लें, कम हो गया ज़्यादा कर लें, नमक ज़्यादा हो गया तो कम कर लें। फ्लेवर को आप बहुत बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट नहीं कर सकते विदाउट कंप्लीटली रुइनिंग the सब्जी, राइट। तो यही सिमिलर कॉन्सेप्ट होता है जेपीजी वर्सेस रॉ का या raw vs jpg का। देखिए, जब भी कैमरा से हम कोई भी फोटोग्राफ लेते हैं तो वो एक बहुत वाइड रेंज में इमेजेस को देखता है, यानी कि ब्राइटनेस की बहुत वाइड को रेंज रेंज को देखता है, वो कलर टोनालिटी की बहुत वाइड रेंज को देखता है, वो डायनामिक रेंज की बहुत वाइड रेंज को देखता है, वाइट बैलेंस को अलग अलग तरीके से देखता है, जो हमारी आंखें रेप्लिकेट नहीं कर सकती। और जब हम एक्चुअली फ़ोटो लेते हैं तो जिस फॉर्मेट में आप फ़ोटो लेना चाह रहे हो उसके हिसाब से उस इमेज को या उस डेटा को प्रोसेस करके स्टोर किया जाता है। यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। Let's say for example अगर आपने जेपीजी शूट किया तो let's say आपका कैमरा के अंदर एक वाइड रेंज, डायनामिक रेंज वो देख रहा था, एक कलर टोनालिटी की रेंज देख रहा था, एक शार्पनेस की रेंज देख रहा था या एक वाइट बैलेंस की रेंज देख रहा था। उन सारी जो जितनी भी इंफॉर्मेशन को कैमरा को दिख रही थी उसमें से कुछ limited pieces of information he first of all वो कैमरा सेव कर सकता है, एंड उसके बाद वो इमेज प्रोसेसर के पास जाती हैं जो उस पर थोड़ी बहुत प्रोसेसिंग ऑटोमेटिकली करेगा, थोड़ी शार्पनिंग करेगा, जो भी चीज़ें करेगा, एंड then फिर वो इमेज स्टोर हो जाएगी। अगर हम बात करें रॉ इमेज की या रॉ फॉर्मेट की, तो जो भी आपको डेटा स्क्रीन पे दिखता है, जो भी कैमरा को दिख रहा है, वो पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन वो सेव कर लेता है विदाउट एनी प्रोसेसिंग, यानी पूरी की पूरी रेंज ऑफ डेटा जो है वो कैप्चर कर लेता है अपने मेमोरी कार्ड में। तो सबसे प्राइमरी डिफरेंस ये है कि how does a J P G image work and how does a raw image work. तो जेपीजी फॉर्मेट या रॉ इमेज कैसे सेव होती है, क्या इन्फॉर्मेशन का डिफरेंस है, वो तो आपको समझ में होगा, लेकिन उसका एडवांटेज क्या है, उसका डिसएडवांटेज क्या है, उसकी बात करते हैं। तो कंटिन्यू करते हैं हमारे खाने वाले एग्जाम्पल के साथ में। J P G is like a cooked सब्जी। जैसे मैंने बताया कि कैमरा आपका जो है बहुत वाइड रेंज ऑफ चीज़ें देखता है in terms of brightness, shadow areas, colour tonality और कुछ लिमिटेड पीसेस ऑफ इन्फॉर्मेशन he JPG format support करता है। तो वो लिमिटेड पीसेस ऑफ इन्फॉर्मेशन he camera record करता है इन टर्म्स ऑफ JPG, बाकी इन्फॉर्मेशन डिस्कार्ड हो जाती है। तो अब जब आप एडिटिंग रूम में बैठते हो और एडिटिंग रूम में आप थोड़ा सा एडजस्टमेंट करने लगते हो तो आपके पास में एक छोटी सी रेंज है जिसके बाहर अगर आप जाते हो तो वहाँ पर क्या होगा, because camera does not have that information या का आ, उस इमेज में वो इन्फॉर्मेशन है ही नहीं, तो the software that you using उसको गेस करना पड़ता है कि यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन होगी। तो that means वहाँ पर नॉइज़ होने के चांसेस ज़्यादा हैं। एंड स्पेसिफिकली अगर आप बहुत हाईलाइट एरियाज में देख रहे हो जो ओवर एक्सपोज्ड है या बहुत अंडर एक्सपोज्ड है, वो इन्फॉर्मेशन जो लॉस्ट हो जाती है कंप्लीटली उसे आप रिकवर नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल आपने स्काई का फोटो लिया है, sky is very bright and J P G में खींचा है, कंप्लीट वाइट स्काई है, तो आप बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट करके भी there is only a limit till which आप उस हाईलाइट्स को रिकवर कर सकते हो। सिमिलर अगर बहुत ज़्यादा डार्क एरियाज हैं तो बहुत लिमिटेड इन्फॉर्मेशन आप शेडोज से कवर कर सकते हो, क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन कंप्यूटर या प्रोसेसर या उस इमेज के अंदर है ही नहीं। अगर हम कंपेयर करें इसे RAW से, तो RAW में मैंने जैसे कहा कि जो भी कैमरा सेंसर डिटेक्ट करता है वो सारी इन्फॉर्मेशन सेव हो जाती है, तो आपके पास में पूरी फ्लेक्सिबिलिटी होती है एडिटिंग करने की। तो आप चाहो तो वाइट बैलेंस कंप्लीटली एडिट कर सकते हो after the image is taken, आप चाहो तो ब्राइटनेस काफ़ी सारा मैनिपुलेट कर सकते हो, आप शेडो एरियाज को काफ़ी बेटर रिकवर कर सकते हो, हाईलाइट्स अगर आपकी ओवर एक्सपोज हो गई, क्लिप हो गई हैं तो उन्हें काफ़ी रिकवर कर सकते हो, एंड काफ़ी सारी शार्पनेस या टोनल डिटेल्स जो जेपीजी में प्रोसेस हो चुकी हैं पहले ही, जो प्रोसेसर ने अप्लाई कर दी हैं, वो अब आपके पास में चॉइस है कि आप उसको कैसे मैनिपुलेट करते हो। तो इसमें आपका क्या अल्टीमेटली गोल क्या है कि J P G offers a quick and readymade solution for images, लेकिन raw offers a much more flexible solution जिसमें आपके पास में ज़्यादा कंट्रोल होता है। अब जेपीजी और RAW में कॉमन डिफरेंसेस तो होपफुली आपको समझ में आ गए। इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ कि कितना इंपॉर्टेंट है सही फॉर्मेट चूज करना जब आप कोई भी फोटोग्राफी कर रहे हो या वीडियो भी ले रहे हो। अब let's say for example आप फ्रेंड्स के साथ में कहीं बाहर गए, आपने फोटोज़ लिए, तो आप जेपीजी में खींच लोगे because आप you are trying to record a good moment and image quality इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती। लेकिन let's say for example आपको हायर किया गया है एज अ वेडिंग फोटोग्राफर और आप फर्स्ट या सेकंड अपनी वेडिंग शूट कर रहे हो, एंड मान लेते हैं गलती हो जाती है बहुत लोगों से, आपने अपने कैमरा में वाइट बैलेंस की जो सेटिंग है उसे ऑटो पर रख दिया, ठीक है। अब इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन let's say कि अगर आपने ऑटो वाइट बैलेंस रख दिया तो जब भी आप आउटडोर शूट कर रहे हो, सन थोड़ा भी शिफ्ट होगा तो आपका कैमरा का वाइट बैलेंस ऑटोमेटिक थोड़ा बहुत चेंज हो जाएगा। एंड अगर आप सिर्फ और सिर्फ जेपीजी में शूट कर रहे हो, that means आपके सारे जो कैमरा के इमेजेस हैं सब में ही थोड़ा बहुत कलर का उन्नीस बीस डिफरेंस आएगा ही सही, एंड उनको आपको एडिट करने में पसीने छूट जाएंगे, राइट। अब अगर आप raw plus JPG shoot करते हैं, ज़्यादातर कैमरा सपोर्ट करते हैं, तो आपके पास में वाइट बैलेंस पोस्ट में एडजस्ट करने का ऑप्शन हो जाता कि चलो वाइट बैलेंस आपने जो एक रीडिंग ली थी सुबह की, उसके हिसाब से सारे फोटोज़ को आप एडजस्ट कर सकते हो, एंड बाकी ऑफकोर्स सारी एडिटिंग तो कर ही सकते हो। तो सिर्फ ये बात नहीं है कि हाँ इतनी सारी इन्फॉर्मेशन सेव हो जाती है तो फ़ायदा होता है, ये प्रैक्टिकल यूजेज में भी बहुत ज़्यादा यूजफुल है raw image format compare to J P G format.
तो एक प्रैक्टिकल एग्जांपल भी दिखाता हूँ आपको raw versus J P G just as a demonstration. तो मैंने क्या किया, अपने खिड़की के बाहर से मैंने एक ये फोटोग्राफ लिया, ये इसका RAW वर्जन है, ये इसका जेपीजी वर्जन है। मैंने क्या किया है कि दो जानबूझ के थोड़ा सा फोटो को ओवर एक्सपोज किया था ताकि हाईलाइट जो है वो क्लिप हो जाए। अब मैंने प्रोसेसिंग ज़्यादा कुछ भी नहीं करी है टेक्निकली। ये जेपीजी जो है और RAW है, वाइट बैलेंस मेरा RAW में ऑटोमेटिक सेट हो गया था। मैंने एक्सपोजर में हाईलाइट्स को कंप्लीटली ड्रॉप कर दिया, शेडोज़ को पूरा रेस कर दिया, जस्ट फॉर एग्जाम्पल। सेम चीज़ मैंने अप्लाई किया है यहीं पर, वाइट बैलेंस मैंने सेट नहीं किया, ऑटोमेटिक lightroom में हो गया। मैंने हाईलाइट्स को पूरा नीचे माइनस हंड्रेड कर दिया और शेडोज़ को पूरा हंड्रेड परसेंट लिफ्ट कर दिया। अब मैं आप आपको डिफरेंस दिखाता हूँ raw vs jpg के अंदर। तो जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ पर आपको इमेज के अंदर कलर्स जो हैं वो वेल बैलेंस दिख रहे हैं, because JPG के अंदर कलर्स जो हैं वो बेक्ड इन रहते हैं, आपको एडिटिंग नहीं करनी पड़ती। और at least I would say colours are baked in by the camera. But एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर आप देखोगे, दो इंपॉर्टेंट चीज़ है एक्चुअली। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर यहाँ देखो आप तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि कलर में बहुत सारी नॉइज़ है और कलर का जो रिप्रोडक्शन है वो बहुत इनएक्यूरेट है। टेक्निकली जो वॉल है कंप्लीटली ग्रे है, इसके अंदर कोई भी मजेंटा के एलिमेंट्स नहीं है जैसे आपको यहाँ दिख रहे हैं। अब हुआ क्या, because ये इन्फॉर्मेशन कैप्चर नहीं हुई थी कैमरा के बारह जेपीजी फॉर्मेट में, तो यहाँ पर कैमरा को गेस करना पड़ा जब मैंने हाईलाइट्स को इतना एडिट किया कि यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन थी, इसलिए यहाँ पर आ रही है नॉइज़। और अगर दूसरा एग्जाम्पल है तो यहाँ पर भी अगर देखोगे तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है बादलों के अंदर it's completely lost. यहाँ पर कुछ भी डिटेल नहीं है, यहाँ पर आ, कुछ भी रिटेंशन नहीं हुआ है। अब जैसे मैंने बताया कि मैंने जानबूझ के ओवर एक्सपोज किया था, तो जस्ट फॉर डेमोन्स्ट्रेशन। और यहाँ पर भी आप देखोगे कि जो यहाँ पर जो नॉइज़ है कलर की वो बहुत ज़्यादा है, यानी जो कलर्स है वो वाइल्डली इनएक्यूरेट आ रहे हैं। ये स्काई में कोई भी ऐसा शेड नहीं था जब मैं ने पिक्चर लिया था। अब RAW के अंदर आप देखोगे तो कलर्स डेफिनेटली आपको फीके लगेंगे। अब ये थोड़ा सा क्रॉप डिफरेंट आया है because मेरे कैमरा में RAW और जेपीजी अलग अलग सेंसर से शूट होता है। बट एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट देखोगे कि आप यहाँ पर कि आपको हाईलाइट्स के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वो अच्छी सी रिटेन्ड है। यहाँ पर यहाँ पर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है कंपेयर टू the J P G. और यहाँ पर भी हम देखेंगे जैसे अगर, तो डेफिनेटली जो नॉइज़ है वो डेफिनेटली है इमेज के अंदर, लेकिन कलर नॉइज़ कुछ भी नहीं है। तो जो डिटेल्स कैमरा ने कैप्चर करी हैं उसमें सारी इन्फॉर्मेशन कलर्स की रिटेन्ड है। अब definitely this is just a small example, जितना ज़्यादा हम एडिटिंग करेंगे उतना ज़्यादा दिखने लग जाएगा कि why J P G starts to fall apart when doing something like this. तो I hope इससे भी क्लियर हो जाए और बाकी वीडियो में आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर ही रहा हूँ। तो रॉ इमेज फॉर्मेट का होपफुली आपको समझ में आ गया हो कि इंपॉर्टेंस क्या है, लेकिन दो तीन चीज़ें और भी इंपॉर्टेंट है वो बता देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, हर एक कंपनी जो आप कैमरा जिसका लेते हो, they have their own implementation of raw. वो अपने हिसाब से एक एल्गोरिथम बना के उसमें RAW को कंप्रेस करके स्टोर करती है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास जैसे सोनी है तो सोनी का जो फॉर्मेट है ए RAW या ए आर डब्ल्यू टाइप की इमेज फॉर्मेट आती है RAW में, जो I am assuming alpha raw के लिए स्टैंड करता है। एंड सेम कैनन के लिए, निकॉन के लिए, दूसरे कैमराज में भी उनका खुद का इम्प्लीमेंटेशन रहता है RAW का। टेक्निकली जो RAW का मतलब होता है is completely uncompressed data, लेकिन ऑलमोस्ट सभी कंपनीज थोड़ा बहुत कंप्रेशन लगा के स्पेस सेव करने के लिए अपना खुद का इम्प्लीमेंटेशन करती है।
सिमिलरली अगर आप फ़ोन्स में भी देखोगे तो फ़ोन के अंदर भी उनका एक RAW का अलग फॉर्मेट होता है। एंड बहुत पॉपुलर इमेज फॉर्मेट जो एक आईफोन में पहली बार देखा था फ़ोन में, H E I F image format था, हाई एक कुछ तो है ऐसा नाम से, वो एक फ़ोन के लिए उन्होंने RAW फॉर्मेट बनाया था which is very very compressed. And आजकल कुछ नए कैमराज में भी वो फॉर्मेट आने लगा है। Technically it is also a form of RAW, लेकिन जैसे मैंने बताया कि कंप्रेशन का लेवल अलग अलग हो सकता है। तो H E I F I think ten bit RAW, बाकी कुछ कैमराज फोर्टीन बिट RAW में भी स्टोर करते हैं इमेजेस। आपको ज़्यादा डिटेल में समझने की जरूरत नहीं है, अगर आप कैमरा पे RAW शूट कर रहे हो that means आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाएगी। अब अभी तक अगर आपने वीडियो देखा है तो आप सोच रहे होगे कि वाह यार इतना बढ़िया फॉर्मेट है RAW, मैं तो RAW में ही शूट करूँगा, JPG शूट करने का फ़ायदा ही क्या है। तो ऐसा नहीं है, RAW के इतने सारे एडवांटेजेस हैं लेकिन RAW के डिसएडवांटेजेस भी उतने ही होते हैं, उतने तो नहीं लेकिन RAW के डिसएडवांटेजेस ज़रूर हैं। तो उनकी बात कर रहे हैं कि क्या डिसएडवांटेजेस हैं RAW यूज़ करने के। तो first of all image size पे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है RAW में। नॉर्मली अगर मैं अपने मोबाइल फ़ोन से लेता हूँ या अपने सोनी एक्स सिक्सटीन हंड्रेड से मैं अगर नॉर्मल इमेज लेता हूँ तो मुझे पाँच छः इमेज की मेगाबाइट्स की पड़ती है, लेकिन वही इमेज RAW में पच्चीस मेगाबाइट तक जाती है, यानी फाइव टू सिक्स टाइम्स मेरा मेमोरी यूजेज बढ़ जाता है। And that is a one big disadvantage कि अगर आप सपोज कहीं आउटडोर शूट कर रहे हो, बहुत सारे पिक्चर्स ले रहे हो, आपका मेमोरी कार्ड बहुत जल्दी फिल हो जाता है। सेकेंड डिसएडवांटेज है कि because आपके इतना ज़्यादा मेमोरी लेती हैं ये चीज़ें, तो उसको आपको मेमोरी कार्ड पर राइट भी करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल अगर आप सपोज आपका कैमरा है हाई फ्रेम पर या एफ पी एस पे शूट करते हो, इलेवन एफ पी एस, तो अगर आप RAW शूट करोगे तो थोड़ा सा बफर रेट आपका जल्दी भरेगा, प्लस आपका camera will struggle to keep up. तो हमेशा हमेशा ऐसा नहीं कि जस्ट because raw का ऑप्शन है तो RAW ही खींचना है, जहाँ पर RAW की ज़रूरत हो वहाँ पर खींचना है। तीसरा डिसएडवांटेज ये है कि RAW को आर्काइव करके कंप्यूटर में स्टोर करने के लिए मेमोरी ज़्यादा लगती है, वो भी एडवांटेज डिसएडवांटेज है। लेकिन RAW इमेजेस को एडिट करने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर भी देनी पड़ती है। अगर आप कंप्यूटर पर lightroom यूज़ करते हो तो आपने देखा होगा अगर आप उसमें दो चार हज़ार जेपीजीज डाल दो तो कितना स्लो हो जाता है प्रोसेसिंग, या इवन एक बेसिक कलेक्शन बनाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है। तो अगर वही अगर आप RAW से करने लग जाओगे तो imagine three times the memory plus इतनी सारी ज़्यादा इमेजेस, तो बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशनल पावर चाहिए। प्लस जब भी आप एडिट करोगे lightroom में तो lightroom वैसे ही थोड़ा स्लो हो जाता है। तो यहाँ पर ये डिसएडवांटेज भी रह जाएगा। अगर आपको जल्दी जल्दी इमेजेस एडिट करनी है तो RAW is not the right format for you, अगर डिलीवरेबल जल्दी है तो। होपफुली RAW और JPG का डिफरेंस आपको क्लियर हो गया हो। कुछ डाउट हो तो कमेंट्स में छोड़ के मुझे बता देना, मैं उसका आंसर दे दूंगा। और अगर आपको कोई अच्छा सा कैमरा लेना है, कुछ वीडियो देखने हैं तो ये वीडियोस आप देख सकते हो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो क्योंकि ऐसे बढ़िया बढ़िया वीडियोस मेरे चैनल पर आते रहते हैं।